कृपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएँ।
नमस्कार, Prabhat Khabar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दिन भर की बड़ी खबरों के साथ मैं राजीव। झारखंड के चतरा जिले के पिपरवार में दो नाबालिग बच्चियों की हत्या के बाद स्थानीय लोगों ने अपने गुस्से का इजहार किया और पुलिस प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। लोगों का गुस्सा इस कदर फूटा कि पूरा पिपरवार कोयलांचल स्वतः स्फूर्त बंद हो गया। आक्रोशित लोगों ने सभी दुकानें, बाजार, व्यापारिक प्रतिष्ठान, कोयला ढुलाई बंद करा दी। बिहार की राजधानी पटना में एक कॉलेज छात्रा के साथ गैंगरेप के बाद आरोपितों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर स्टूडेंट्स सड़कों पर उतर आए। पटना के कारगिल चौक पर शुक्रवार को प्रदर्शन करने वाले लोगों में कई कॉलेजों के स्टूडेंट्स शामिल हुए। यह प्रदर्शन जब उग्र हुआ तो काबू पाने के लिए पुलिस ने लाठियों और वाटर कैनन का इस्तेमाल किया। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने रेप इन इंडिया वाले अपने बयान को लेकर माफी मांगने से इनकार कर दिया है। राहुल गांधी ने कहा, मैंने इतना कहा था कि प्रधानमंत्री मेक इन इंडिया की बात करते हैं, लेकिन जहां देखो रेप इन इंडिया बन चुका है। इससे पहले राहुल गांधी के बयान पर आज लोकसभा में हंगामा हुआ। स्मृति ईरानी, लॉकेट चटर्जी समेत कई महिला सांसदों ने राहुल गांधी से माफी की मांग की। नागरिकता संशोधन कानून पर पूर्वोत्तर में लगातार हो रहे प्रदर्शनों के बीच जापान के प्रधानमंत्री शिंजो अबे की भारत यात्रा टल गई है। यही नहीं, गृह मंत्री अमित शाह ने भी मेघालय और अरुणाचल प्रदेश की अपनी प्रस्तावित यात्रा रद्द कर दी है। वहीं ऑल असम स्टूडेंट्स यूनियन ने इस बीच सुप्रीम कोर्ट में नागरिकता बिल के खिलाफ याचिका दाखिल कर दी है। दुष्कर्म के दोषियों को 21 दिन में मौत की सजा के प्रावधान वाला दिशा बिल आंध्र प्रदेश विधानसभा से आज पारित हो गया। इसके तहत एक हफ्ते में जांच और दो हफ्ते में सुनवाई पूरी करने का प्रावधान है। इसके अलावा महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अपराधों के लिए विशेष अदालतों के गठन से संबंधित बिल भी विधानसभा में पारित हुआ। fobes ने दुनिया की 100 सबसे ताकतवर महिलाओं की नई सूची जारी की है। इस सूची में जगह बनाने वाली 23 नई हस्तियों में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण चौंतीसवें नंबर पर हैं। इसमें एचसीएल टेक्नोलॉजीज की वाइस चेयरपर्सन रोशनी नडार चौवनवें, बायोकॉन की चेयरपर्सन किरण मजुमदार शॉ सड़सठवें, जबकि यूएई स्थित रिटेल मोगुल लैंडमार्क ग्रुप की सीईओ रेणुका जगतियानी छियानवें पायदान पर हैं।